Hello cyberworms, welcome back. मैं हूं अनिल यादव और आप देख रहे हैं neat roots। और पिछली वीडियोस में आपने देखा होगा कि कैसे हमने वर्चुअल बॉक्स, वीएमवेयर सबको इंस्टॉल किया और उसके अंदर कैसे हमने काली लिनक्स को इंस्टॉल किया। तो वहाँ पर हमने कैसे कंप्यूटर में अपने हैकिंग मशीन को इंस्टॉल करना है, कैसे हम अपना Lab Setup इंस्टॉल कर सकते हैं, उसके बारे में सब कुछ प्रैक्टिकल वे में जाना और उसको सेटअप किया। बट क्या हो अगर आपके पास कंप्यूटर ना हो या फिर लैपटॉप ना हो, सो गाइस डोंट वरी, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास Mobile Phone है तब भी आप अपना हैकिंग जर्नी कंटिन्यू कर सकते हैं। सो गाइस अब तक तो आप समझ ही गए होंगे कि ये सेशन किस चीज़ पर होने वाला है। तो मैं आपको बता दूं कि इस सेशन के अंदर हम कैसे अपने मोबाइल के अंदर Lab Setup कर सकते हैं हैकिंग के लिए, उसके बारे में प्रैक्टिकल वे में जानने वाले हैं। सो गाइस इस वीडियो को आप अच्छे से देखिएगा बिना स्किप किए, क्योंकि अगर आप स्किप करेंगे तो आपको कुछ एरर्स आ सकते हैं। So let's move on our mobile phone screen. So guys हम आ चुके हैं अपने गूगल के ऊपर और अब हम यहाँ पर टाइप करते हैं Termux A P K F-Droid। हम इसको क्रोम से डाउनलोड कर रहे हैं क्योंकि इसका जो प्ले स्टोर पे वर्जन है वो ओल्ड वर्जन है, इसलिए हम इसको एफड्रॉइड से डाउनलोड कर रहे हैं। यहाँ पर आपको अपडेटेड वर्जन मिलता है। उसके बाद इसको हम ओपन करेंगे और फिर हम यहाँ से इसको स्क्रॉल डाउन करेंगे। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा डाउनलोड APK 97 MIB। यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको डाउनलोड करना है। तो इसको मैंने ऑलरेडी डाउनलोड करके इंस्टॉल कर रखा है, तो इसलिए मैं आपको इंस्टॉलेशन प्रोसेस नहीं दिखाऊंगा। इसको आपको सिंपली जैसे सभी ऐप्स को इंस्टॉल करते हैं उसी तरह से इंस्टॉल करके ओपन करना है। तो इसको मैंने ओपन कर दिया है और अब यहाँ पर मैं टाइप करूँगा apt update nn apt upgrade। उसके बाद इसको इंटर करते हैं और यहाँ पर आपको ऐसे बहुत सारे परमिशंस मांग सकते हैं, तो इसमें आपको सिंपली वाइट लिख कर इंटर कर देना है। तो हमारा ये ऑलमोस्ट अपडेट हो चुका है। सो गाइस हमारा अपडेट हो चुका है और अपग्रेड भी हो चुका है। तो अब हम यहाँ पर इंस्टॉल करते हैं wget को। तो इसके लिए हम सिंपली टाइप करेंगे pkg install wget और अब हमारा wget भी इंस्टॉल हो चुका है। तो अब हम यहाँ पर टाइप करते हैं wget hyphen capital O install hyphen nethunter hyphen termux H T T P S. So guys ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, इसके लिए आपको चिंता लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद हम यहाँ पर टाइप करते हैं chmod plus x install nethunter termux और अब यहाँ पर टाइप करते हैं dot slash install nethunter Termux, उसके बाद इसको इंटर करते हैं। सो गाइस हमारा काली ऑलमोस्ट रन हो चुका है और अब हम इसको इन तीन ऑप्शन में से किसी को भी चूज करके डाउनलोड कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर वन को चूज किया, उसके बाद हमने इसको रन कर दिया। इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग सकता है, तो उतने टाइम में आप अपना कोई भी काम कर सकते हैं। तो जब मैं इसको इंस्टॉल कर रहा था उतने टाइम में क्रिकेट खेलने चला गया था और अब मैं इसको स्किप करके आपको नेक्स्ट इंस्टॉल होने के बाद के ऊपर लाता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसको स्टार्ट करने के लिए आप कुछ भी टाइप कर सकते हैं, like net hunter, net hunter kext, उसके बाद एन एच भी टाइप कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर एन एच टाइप करते हैं, उसके बाद इंटर करेंगे और अब यहाँ पर हम एक कमांड डालते हैं, देखते हैं रन होता है या नहीं। तो गाइस ये रन नहीं हुआ, उसके बाद हम इसको एग्जिट करते हैं और फिर हम यहाँ पर टाइप करते हैं नेट हंटर केक्स पासवर्ड, उसके बाद इंटर करते हैं और यहाँ पर हम पासवर्ड डालते हैं, उसके बाद वेरीफाई करते हैं, फिर से इसमें पासवर्ड डालते हैं और फिर वेरीफाई करते हैं। उसके बाद हम क्रोम पे आ जाते हैं और यहाँ पर नेट हंटर सर्च करते हैं। तो यहाँ पर आपको नेट हंटर रिपोजिटरी में ये ले जा देगा। उसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपको देखना है store dot net hunter dot com, तो इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से आपको इस ऐप को डाउनलोड कर लेना है। तो मैंने इसको ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है, इसलिए मैं इसको डाउनलोड नहीं करूँगा। और फिर मैंने इसको इंस्टॉल भी कर लिया है। और यहाँ पर हम सर्च करते हैं नेट हंटर केक्स, उसके बाद इसको डाउनलोड करते हैं और फिर इसको हम इंस्टॉल करते हैं। तो यहाँ पर पहले हम सेटिंग में जाएंगे, उसके बाद अननोन सोर्सेस को हम अलाउ कर देंगे। तो यहाँ पर मैं नेट हंटर को अलाउ करता हूँ और फिर ये इंस्टॉल होने लगेगा। तो इंस्टॉल हो चुका है और अब हम ओपन करते हैं अपने टर्मक्स को और फिर यहाँ पर हम टाइप करते हैं नेट हंटर केक्स, उसके बाद इंटर करते हैं और फिर हम ओपन करते हैं नेट हंटर केक्स को और फिर यहाँ पर हम पासवर्ड डालते हैं, उसके बाद कनेक्ट करते हैं। सो गाइस आप देख सकते हैं हमारा काली लिनक्स रन हो चुका है। तो इसी तरह से आप मोबाइल में भी अपना काली लिनक्स रन कर सकते हैं और अपने बग बाउंटी प्रोग्राम और पेनिट्रेशन टेस्टिंग को परफॉर्म कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे टूल्स हैं जो भी आपको काली लिनक्स लैपटॉप में मिलते हैं, उसी तरह से आप यहाँ पर भी यूज कर सकते हैं सभी को। और फिर हम देख लेते हैं इसके सभी फंक्शंस। तो इसको मैं बहुत ज़्यादा टाइम के बाद यूज कर रहा हूँ, इसीलिए मुझे भी थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है, बट डोंट वरी, आपको यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो अब यहाँ पर मैं टर्मिनल को ओपन करता हूँ। तो हमारा टर्मिनल ओपन हो चुका है। अब यहाँ पर मैं टाइप करता हूँ हु एम आई, उसके बाद इंटर करता हूँ तो ये हमको दिखा देगा कि हम कौन है या फिर ये कौन यूज कर रहा है। सो गाइस ये था हमारा फर्स्ट मेथड जिसकी मदद से आप अपने मोबाइल में काली लिनक्स को चला सकते हैं। और अब हम देख लेते हैं अपने सेकेंड मेथड को।
तो सबसे पहले हम आ जाते हैं अपने टर्मक्स के ऊपर और फिर यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना, आपको simply APT update and N APT upgrade करना है। और वो होने के बाद आपको प्ले स्टोर पे जाना है और यहाँ पर सर्च करना है एन लिनक्स और फिर इसको इंस्टॉल करके ओपन कर लेना है। तो हम इसको ओपन करते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं कैसे आप अपने मोबाइल को रूट में यूज कर सकते हैं। यहाँ से आपको कॉपी करके लॉन्च करेंगे तो वो आपका मोबाइल रूट हो जाएगा। उसके बाद हम देख लेते हैं हमें काली को यहाँ पर रन करना है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एस एस एच में जाएंगे और यहाँ पर हम काली को चूज करेंगे। आप अपने हिसाब से किसी को चूज कर सकते हैं, हम काली को चूज करते हैं। उसके बाद इसको ओके करते हैं और यहाँ पर जो कोड है उसको हम कॉपी करेंगे, फिर लॉन्च करेंगे। लॉन्च करने पर यह आपको टर्मक्स में ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर पेस्ट करना है और रन करना है। तो ये इंस्टॉल होना स्टार्ट हो गया है, ये इंस्टॉल हो चुका है। और अब हम इसको स्टार्ट करने का जो मेथड है वो भी हमें इसी ऐप में मिल जाएगा। तो आप वहाँ पर देख सकते हैं dot slash start hyphen Kali dot S H, उसके बाद इंटर कर देना है। तो आपका यहाँ पर root Kali local host start हो चुका है। यहाँ पर हम कमांड डालेंगे हु एम आई, तो आपको ये एक्चुअल आपका एक्सेस दिखा देगा। उस-, उसके बाद हम यहाँ पर एग्जिट कमांड डालते हैं और उसके बाद हम इसको इंटर करते हैं और फिर हम इसको एग्जिट करते हैं। सो गाइस, ये था हमारा आज का सेशन जिसके अंदर हमने मोबाइल में कैसे Lab Setup करें उसके बारे में प्रैक्टिकल वे में जाना। तो अब आगे आने वाली वीडियो के अंदर आप अपना हैकिंग जर्नी मोबाइल के अंदर भी कंटिन्यू कर सकते हैं। So let's meet on the next video. Till then stay safe, stay secure. Thank you.